तो दोस्तों फाइनली दो साल बाद loki सीरीज का दूसरा सीजन आ गया है। सच में पता नहीं चला दो साल कहाँ निकल गए। चलो छोड़ो इस बात को, आज हम इस वीडियो में episode1 की story एंड हिडन डिटेल्स का डिस्कस करेंगे। एपिसोड की स्टार्टिंग वहीं से होती है जहां पर सीजन वन खत्म हुआ था और हम देखते हैं loki को मोबियस ने पहचाना नहीं और tva एजेंट उसके पीछे लग जाते हैं और तभी loki वहां से कूद जाता है और एक गाड़ी पर गिर जाता है और वो गाड़ी कैंग के स्टैचू से टकरा कर tva के ऑफिस में घुस जाती है और हम वहाँ चेसी को देखते हैं जो loki को पहचान नहीं रहा होता। यहाँ पर एक हिडन डिटेल है, अगर आपने ध्यान से सुना हो तो। जैसे यहाँ पर एक ऑडियो बुक सुन रहा होता है, सेम ऑडियो बुक हमें मून नाइट में दिखाई गई है, आई मीन सुनाई गई है, जो स्टीव ग्रांट भी सुन रहा होता है। फिर loki अगेन फिर से टाइम स्लिप करता है और फिर हमें पता चलता है कि loki tva में ही टाइम ट्रेवल कर रहा है और ये डिटेल हम यहाँ देख सकते हैं। ये ओल्ड जमाने की स्क्रीन है और ये अपग्रेडेड, और उसी के साथ हमें पता चलता है loki पास्ट में ट्रेवल कर रहा है और ये भी कि पास्ट में कैंग ही था जो tva पर रूल करता था। उसके स्टैचू लगभग हर जगह होते हैं और loki की वजह से ये एक्सपोज हुआ होगा, इसीलिए उसने अपनी आइडेंटिटी छुपाई और टाइम कीपर्स की story बनाई, टीवीएफ के सारे एजेंट्स की मेमोरी को वाइप किया और फिर से tva स्टार्ट किया। और मैं ये इतना श्योरिटी के साथ इसलिए बोल रहा हूँ, loki के चलते ये सब हुआ क्योंकि loki चेसी को जमीन पर हुए क्रैक को पॉइंट आउट करता है जो उसके चलते ही हुआ था, लेकिन चेसी को वो कुछ याद ही नहीं था, which means ये क्रैक वाला इंसिडेंट के बाद की मेमोरीज को वाइप किया गया है और ये बात कंफर्म्ड है। शायद यही रीजन है कि ही हु रिमेन्स loki के वेरिएंट पे सबसे ज्यादा नजर रखता था। I hope यहाँ पर आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। यही हम हंटर बी फिफ्टीन और मोबियस को डिस्कस करते हुए देखते हैं कि बाकी एजेंट्स को tva के बारे में बता देना चाहिए और तभी वहां पर हंटर बी फाइव आता है। देखो ये कैरेक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हमें ट्रेलर से ही पता है कि इसी के एक वेरिएंट के पीछे loki एंड मोबियस रहे हैं। उस वेरिएंट का नाम ब्रैड वुल्फ होगा और आगे चलकर यही कैरेक्टर एक जेनिक नाम का विलन बनता है। एंड ट्रेलर में भी ब्रैड यानी कि हंटर बी फाइव जेनिक नाम की एक मूवी की स्क्रीनिंग में गया होता है। तो हाँ, बी फाइव पर नजर रखना क्योंकि ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टर होने वाला है। आगे वॉर रूम में जजेस के सामने हंटर बी फिफ्टीन एंड मोबियस सारा सच रख देते हैं और जजेस के यहाँ नाम है जनरल डॉक्स और जज गैम्बल। ये दोनों के नाम comic से ही लिए हुए हैं। comic में जनरल डॉक्स का पूरा नाम पैराडॉक्स है और ये she Hulk की comic में एक जज बनकर आया था और वहीं जज गैम्बल का इंस्पिरेशन comic बुक में प्रोफेसर गैम्बल से लिया गया है जो कि एक टाइम पे tva का एजेंट था। वैसे इन दोनों ही कैरेक्टर के पीछे स्टैचू बनी हुई है। तभी प्रेजेंट में loki आ जाता है और वो आके टाइम कीपर्स की रियलिटी को एक्सपोज कर देता है और वॉल को प्रून करके कैंग के स्टैचू को भी रिवील कर देता है, which mean again यहाँ पहले कैंग ही रूल करता था और जजेस की तरह अपने डिसीजन देता था। ये सब देखकर जज गैम्बल मोबियस के फेवर में अपना डिसीजन देती है और टाइम ब्रांच को प्रून करने को मना कर देती है। लेकिन जनरल डॉग्स अपने बिलीव में इतना अंधी रहती है कि वो ये सब मानने को रेडी नहीं रहती। जैसे गेम ऑफ थ्रोन्स में सटकी हुई लगती थी ना, यहाँ पे भी ऐसी लग रही थी। आगे loki मोबियस को भी ही हु रिमेन्स का सच बता देता है। बेसिकली जो भी हमने सीजन वन में देखा था वो सब मोबियस को पता चल गया है। इसके बाद loki का टाइम स्लिप इशू के लिए दोनों रिपेयर एंड एडवांस में जाते हैं और वहां उन्हें मिलता है Ouroboros.
अब देखो, ये नाम बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसमें भी एक हिडन डिटेल है। एक्चुअली एशियंट कल्चर में ओरोबोरोस को इस सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है, जिसमें आप एक स्नेक को अपनी पूंछ खाते हुए देख सकते हो, जिसका मतलब है संतुलन, बैलेंस। और हम इसको ग्रीक मैथोलॉजी में भी देख सकते हैं, जहाँ से loki की कहानी आती है। वहाँ इसे वर्ल्ड सेपरेट बोला जाता है। हमने गॉड ऑफ वॉर में भी देखा था। यही बात loki सीरीज के केस में ये रिप्रेजेंट कर सकता है एक सीक्रेट timline को, जिसे हमने एक सर्कुलर लाइन में देखा ही था। नाउ अब ये सेल्फ डिस्ट्रॉय तो हो रही है। हाँ, तो एक्टर ह्यू क्विन के लिए इंटरेस्टिंग नेम चूज किया गया है Ouroboros, जो कि क्लियरली दिखता है कि ये कैरेक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है इस सीरीज में। और हाँ, यहाँ पर एक चीज और भी रिवील हुई है, mcu में जो टाइम ट्रेवल रूल था वो tva पे फॉलो नहीं हो रहा। मीन्स एंड गेम में स्पेशली मेंशन किया गया था पास्ट चेंज करने से फ्यूचर चेंज नहीं होता, बल्कि टाइम ब्रांच बनते हैं। लेकिन यहाँ loki पास्ट में ट्रेवल करके फ्यूचर को इम्पैक्ट कर रहा है, वो भी इमीडिएटली। loki पास्ट में Ouroboros को ओबी निकनेम देता है, इवन एक डिवाइस रेडी करने को कहता है जिससे उसका टाइम स्लिप करना रुक जाए। यानी कि क्लियरली यहाँ पास्ट में चेंजेस करने से फ्यूचर में भी चेंजेस हो रहे हैं, अनलाइक एंड गेम। और इसी का यूज करके loki ओबी को टेम्परल ओरा एक्सेप्टर बनवाने के लिए कहता है, जिससे उसका टाइम स्लिप करना रुक जाए। एंड इसके लिए वो आगे जाते हैं टेम्पोरल लूप में। और यहाँ भी एक इंटरेस्टिंग डिटेल है एक्समैन से रिलेटेड। एक्चुअली यहाँ पर जो टेम्पोरल लूप का जो रूम है वो एग्जैक्टली वैसा ही है, उसका डोर बिल्कुल वैसा की वैसा ही है जैसा एक्समैन की मूवीज में प्रोफेसर एक्स के सेरेरो में होता है। एंड टेम्पोरल लूप में सेम वैसा ही ब्रिज है जैसा सेरेबो में था। हाँ, अब एक्समैन के रेफरेंसेस भी बहुत ज्यादा mcu में मिलने लगे हैं। और हाँ, मैं ये भी बता दूं, टेम्पोरल लूप एक्चुअली में ऐसे काम करता है जैसे छोटे छोटे धागों से मोटा रस्सा बनाया जाता है, वैसे ही टेम्पोरल लूप में सभी टाइम ब्रांचों को मिला के एक सीक्रेट timline बनाई जाती है। इवन हमने ट्रेलर में भी देखा था टेम्पोरल लूप का प्री वर्जन कैंग का एक वेरिएंट स्टेज पर दिखा रहा होता है। खैर, आगे मोबियस टेम्पोरल लूप की तरफ बढ़ता है loki को खींचने के लिए, और loki टाइम स्लिप कर जाता है, लेकिन इस बार फ्यूचर में। और यहाँ एक रेफरेंस है मार्टिन मूवी का। मार्टिन मूवी में भी लीड कैरेक्टर ऐसे ही अपने स्पेस सूट पर टेप लगाता है, और यहाँ मोबियस के हेलमेट पर भी ऐसे ही लगाकर काम चलाया जा रहा है। और फ्यूचर वाले loki के पास टाइम स्टिक तो है नहीं, तो फ्यूचर में टाइम स्टिक को ढूंढ रहा होता है, जहाँ क्लियरली tva पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो रहा होता है। तभी उसको टेलीफोन के रिंगिंग की आवाज सुनाई देती है। वो उसके पास जाता है, तभी वहाँ सेल्वी दिखाई देती है, और एग्जैक्ट उसी मोमेंट पर कोई उसको प्रून कर देता है। और क्वेश्चन is, किसने उसको प्रून किया होगा? और मुझे लगता है कि ये loki ही होगा जिसने खुद को प्रून किया होगा, क्योंकि ऑब्वियसली फ्यूचर वाला loki होगा, उसको पता होगा कि उसके साथ ऐसा ही होने वाला है। पर फिर भी क्वेश्चन इस बात का है, इस टाइम पर कॉल कौन कर रहा होगा? चलो let's see क्या होने वाला है। बाकी ये जो सीन था tva डिस्ट्रॉय वाला, ये सीन हमें नेक्स्ट एपिसोड में अच्छे से देखने को मिलेगा। बाकी प्रेजेंट में loki और मोबियस सर्वाइव कर गए हैं और loki का टाइम स्लिप भी रिजॉल्व हो चुका है। दूसरी तरफ जनरल डॉग जो सिल्वी के पीछे निकल गई है tva के सारे एजेंट को लेकर। बाकी रुको, डिटेल्स अभी खत्म नहीं हुई है। इस वाले शॉट में हमें स्टिकी पेपर दिखाई देता है जिसमें हेक्स मूवमेंट मेंशन्ड है, और हेक्स हम सब जानते हैं स्कारलेट विच यानी वांडा के मैजिक को हेक्स बोला जाता है, जिसका यूज करके उसने पूरी सिटी बनाई थी वांडा विजन में। और इसी शॉट में हमें टेम्परल लूप का डिजाइन दिखाया जाता है, और यहाँ बैकग्राउंड में ब्लर किए गए इन्फिनिटी स्टोन भी दिखाए गए हैं। सबसे इंटरेस्टिंग ये वाला शॉट जिसमें आप स्लिंग रिंग देख सकते हो, जो कि डॉक्टर स्ट्रेंज एंड दूसरे सोर्सर यूज करते हैं। तो हाँ, मोस्टली हमें आगे कोई सोर्स tva में दिख सकता है। और फिर पोस्ट क्रेडिट सीन पर हम आए तो हमें एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट डिटेल्स मिलती है। हम यहाँ ब्रांच timline में सिल्वी को देखते हैं।
1982 बॉक्सटन में। अब ये लोकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि comic में इसी जगह पर नया एसगार्ड बनाया गया था, जो कि mcu में लोकेशन चेंज करके उसे नॉर्वे कर दिया था। लेकिन comic में ब्रॉक्सटन सिटी के ऊपर ही नया एसगार्ड बनाया था। ट्रेलर एंड प्रमोशन से हमें पता ही है इसी रेस्टोरेंट में सिल्वी काम करने लगेगी। तो दोस्तों ये है इस एपिसोड की सारी डिटेल्स और पूरे प्लॉट का breakdown. होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, ऑब्वियसली चैनल को सब्सक्राइब भी करना।